नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका rkclassess में। अभी हम लोग देखेंगे भारत छोड़ो आंदोलन में बिहार की भूमिका। इससे पहले देखिए हम लोगों ने एक लेक्चर आज आई टू you to जो अपलोड किया था उसमें पता नहीं किस कारण से साउंड ही जो है उसमें नहीं आया, माफ़ी चाहते हैं उसके लिए, लेकिन उसका पीडीएफ जो है टेलीग्राम पर मिल जाएगा और हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो है टेलीग्राम का लिंक रहता है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। बाकी मेंस चैनल का भी जो है लिंक, जो अपना मेंस चैनल है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, उसको भी आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए भारत छोड़ो आंदोलन हम लोगों ने विस्तार से कवर कर लिया था, उसी का एक ये टेल पार्ट है कि इसमें बिहार की भूमिका को हम लोग को देखना है उसको, तो इसको आज हम लोग देखेंगे। शुरू करते हैं। यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास वाले बेल आइकन को दबा लें। देखिए क्या कहता है, गांधी जी के नारे भारत छोड़ो और करो या मरो से प्रेरित होकर कांग्रेस पार्टी ने 8 अगस्त 1942 को अपना सबसे बड़ा नागरिक विद्रोह शुरू किया। इस विद्रोह से पूर्व मार्च 1942 को ब्रिटिश प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने घोषणा किया था कि भारत को साम्राज्यवादी स्वराज का दर्जा मिलेगा विश्व युद्ध की समाप्ति के बाद। क्योंकि उस समय जो है ब्रिटिश कहीं ना कहीं हार रहे थे, तो उनको जो है भारतीय सैनिकों की मदद की आवश्यकता थी, इसलिए ये सब पैतराबाजी अंग्रेज़ों का चल रहा था। कहता है इस उद्देश्य के लिए 22 मार्च 1942 को स्टैफोर्ड क्रिप्स ने इससे संबंधित मसौदा तैयार करने के लिए भारत का दौरा किया। जो प्रस्ताव इन लोगों ने तैयार किया था वो भारतीय राष्ट्रवादियों के लिए बेकार साबित हुआ। दूसरी ओर द्वितीय विश्व युद्ध के कारण आर्थिक मंदी थी। जापानी सेना भारत की सरहदों के पास पहुंच गई थी। परिणाम स्वरूप गांधी जी ने 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत की। कहता है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बिहार ने बड़े संकल्प के साथ बहादुरी का परिचय दिया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बिहार के कांग्रेस नेताओं में अग्रणी थे और उनके नेतृत्व में भारत छोड़ो आंदोलन के लिए के लिए मसौदा तैयार किया गया था। बिहार आंदोलन का केंद्र रहा, इसलिए सरकार ने यहाँ पैनी नज़र रखी और कुछ एहतियाती कदम उठाए।
परिणाम स्वरूप बिहार प्रांतीय समिति और बिहार कांग्रेस कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी को अवैध घोषित कर दिया गया। राजेंद्र प्रसाद और बिहार के अन्य प्रमुख नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद आंदोलन का नेतृत्व अन्य कांग्रेसी नेताओं और छात्रों ने किया था। कहता है कि गिरफ्तारी के विरोध में पटना के छात्रों ने जुलूस निकाला और पूर्ण हड़ताल भी की। जल्द ही आंदोलन बिहार के अन्य हिस्सों में भी फैल गया। 11 अगस्त को जब पटना में भीड़ पुराने सचिवालय के मुख्य भवन पर राष्ट्रीय ध्वज फहराने का प्रयास कर रही थी तो उन छात्रों पर गोली चलाई गई, जिनमें सात छात्रों की जो है, जो सात छात्र थे वे शहीद हो गए और कई छात्र घायल भी हो गए। सरकार ने एक दो अखबारों पर भी प्रतिबंध लगाकर घटना से हुए नुकसान को रोकने की कोशिश की। इस गोलीबारी के बाद स्थिति ने और हिंसक रूप ले लिया। जल्द ही छात्रों और श्रमिकों द्वारा शहरी आंदोलन ग्रामीण इलाकों में फैल गया, जहां किसानों की एक बड़ी भीड़ ने ब्रिटिश सत्ता के सभी प्रतीक जैसे राजस्व निर्माण, रेलवे, पुल, डाकघर इत्यादि चीज़ों पर उन लोगों ने हमला कर दिया। जिसके पश्चात बिहार के कई जिलों में ब्रिटिश जो शासन चल रही थी उसकी स्थिति बदतर हो गई। आंदोलन के कृषि आयाम चरित्र में बहुवर्गीय था। बिहार जो विद्रोह का प्रमुख केंद्र था, उसमें किसानों के साथ साथ आदिवासी लोगों की भी भारी भागीदारी देखी गई। सुल्तानगंज, मधेपुरा और अन्य मुक्त इलाकों में कांग्रेस के नाम पर समानांतर सरकार स्थापित कर दिया गया। हालाँकि आंदोलन ने अपनी गति को केवल कुछ महीनों के लिए ही बनाए रखा और सितंबर माह के पश्चात यह आंदोलन धीमा हो गया। यह मुख्य रूप से अग्रणी नेताओं की अनुपस्थिति के कारण था, क्योंकि एक सटीक नेतृत्व का उनमें अभाव देखा गया और इस तथ्य के कारण भी कांग्रेस ने कार्रवाई के पहले चरण के समाप्त होने के बाद अपनाई जाने वाली कार्रवाई के किसी भी स्पष्ट कार्यक्रम को प्रोत्साहित नहीं किया, जिससे लोग जो है आंदोलन की गति को बनाए नहीं रख सके। परिणाम स्वरूप क्रांतिकारी राष्ट्रवादी ने आंदोलन का शासन संभाला और भूमिगत गतिविधियाँ शुरू की। सियाराम सिंह ने सियाराम दल नामक एक क्रांतिकारी दल का गठन किया। श्री गोविंद सिंह ने एक गुरिल्ला बैंड का गठन किया और सबसे महत्वपूर्ण रूप से जयप्रकाश नारायण ने अखिल भारतीय आज़ाद दस्ता का आयोजन किया।
तीव्र सरकारी दमन ने असंतोष को भूमिगत कर दिया। बिहार के कई देशभक्त जो नेता थे, ये नेपाल के तराई क्षेत्र में चले गए, जहां उन्हें स्थानीय लोगों से सहानुभूति एवं सहायता प्राप्त हुई। उन्होंने हथियार, गोला बारूद, भाले और कुछ अन्य हथियार एकत्र किए। नेपाल में जयप्रकाश नारायण, सूरज नारायण सिंह, राम मनोहर लोहिया आदि जैसे बड़े बिहारी नायकों ने आज़ाद दस्ता के बिहार राज्य कार्यालय का गठन किया। इन कार्यों को करने के लिए दो दल थे, एक को गुप्त रूप से और दूसरे को जन आंदोलन के हिस्से के रूप में हिंसक संघर्ष का नेतृत्व करने के लिए आमंत्रित किया गया था। नेपाल के आज़ाद दस्ता से प्रेरणा लेकर पूर्णिया और भागलपुर में इस प्रकार का संगठन जो है संचालित होने लगा। 1943 के अंत में आज़ाद दस्ता सक्रिय था, लेकिन बाद में नेपाल सरकार के समर्थन से जयप्रकाश नारायण, राम मनोहर लोहिया और अन्य क्रांतिकारी को ब्रिटिश सरकार ने गिरफ्तार कर लिया और बाद में यह प्रयास निष्क्रिय हो गया। आगे कहता है कि जयप्रकाश नारायण गुप्त रूप से इस प्रकार की सक्रियता में सक्रिय रहे थे। उन्होंने सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद सरकार से भी संपर्क साधने की कोशिश की थी, लेकिन वे असफल रहे। महिलाओं ने भी इस आंदोलन में जन स्तर पर सक्रिय रूप से भाग लिया था। छपरा में शांति देवी के नेतृत्व में जुलूस निकाला गया। पलामू, हजारीबाग, मुजफ्फरपुर आदि कुछ स्थानों पर क्रांतिकारी सरकारें बनी। आंदोलन की आवाज़ को फैलाने के लिए मुंगेर से प्रकाशित आज़ाद हिंदुस्तान और मुंगेर न्यूज़ जैसे समाचार पत्र की महत्वपूर्ण भूमिका रही। भारत छोड़ो आंदोलन की श्रृंखला में बिहार में पंद्रह हज़ार से अधिक लोगों को कैद किया गया था। लगभग एक सौ चौंतीस लोग मारे गए और कई लोग घायल हुए थे। आखिरकार आंदोलन ने सरकार को अपना रवैया बदलने के लिए मजबूर कर दिया। यह आंदोलन पूरी तरह से सफल रहा और यह भारत की स्वतंत्रता संग्राम के दौरान आखिरी जन आंदोलन साबित हुआ। तो बिहार की भूमिका टेल पार्ट में इन महत्वपूर्ण पॉइंटों को हम लोग लिख सकते हैं। उम्मीद है आपको ये अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिए, शेयर करिए, नीचे जो भी लिंक दिए उनको ज्वाइन कर लीजिए। मिलते हैं अगले किसी और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।